हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। आज हम जानेंगे pramukh muhavare व उनके अर्थ। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अंग अंग खिल जाना, प्रसन्न हो जाना। अंग छूना, कसम खाना। अंग अंग टूटना, सारे बदन में दर्द होना। अंग अंग ढीला होना, बहुत थक जाना। अंग अंग मुस्काना, बहुत प्रसन्न होना। अंग अंग फूले न समाना, बहुत आनंदित होना। अंगड़ाना, अंगड़ाई लेना या जबरन पहन लेना। अंकुश रखना, नियंत्रण रखना। अंग लगाना या लिपटाना। अंगारा होना, क्रोध में लाल हो जाना। अंगार उगलना, जली कटी सुनाना। अंगारों पर पैर रखना यानी कि जोखिम मोल लेना। अंगूठे पर मारना, परवाह न करना। अंगूठा दिखाना, निराश निराश करना या तिरस्कार पूर्वक मना करना। अंगूर खट्टे होना, प्राप्त न होने पर उस वस्तु की रद्दी बातें बताना। अंजर पंजर ढीला होना, अंग अंग ढीला होना। अंडा फूट जाना, भेद खुल जाना। अंधा बनाना, ठगना। अंधे की लकड़ी या लाठी, एकमात्र सहारा। आँखों का पानी ढलना यानी कि निर्लज बन जाना। आँखों से गिरना यानी आदर समाप्त होना। आँखों पर पर्दा पड़ना यानी बुद्धि भ्रष्ट होना। आँखों में रात कटना यानी कि रात भर जागते रहना। आँच न आने देना यानी थोड़ी भी हानि न होने देना। आंसू पीकर रह जाना यानी कि भीतर ही भीतर दुखी होना। आकाश के तारे तोड़ना यानी असंभव कार्य करना। आकाश पताल एक करना यानी कठिन प्रयत्न करना। आग में घी डालना यानी क्रोध और अधिक बढ़ाना। आग से खेलना यानी जानबूझकर मुसीबत में फंसना। आग पर पानी डालना यानी उत्तेजित व्यक्ति को शांत करना। आटे दाल का भाव मालूम न होना यानी कठिनाई में पड़ जाना। आसमान से बातें करना यानी ऊंची कल्पना करना। आड़े हाथ लेना यानी खरी खरी सुनाना। आसमान सिर पर उठाना यानी बहुत शोर करना। आंचल पसारना या भीख मांगना। आंधी के आम होना, आंधी के आम होना यानी बहुत सस्ती वस्तु मिलना। आंसू पोंछना यानी धीरज देना। आग पानी का बैर यानी स्वाभाविक शत्रुता। आसमान पर चढ़ना यानी बहुत अधिक अभिमान करना। आग बबूला होना यानी बहुत क्रोध होना।
आपे से बाहर होना यानी अत्यधिक क्रोध से काबू में न रहना। आकाश का फूल अपर्याप्त वस्तु। आसमान पर उड़ना यानी अभिमानी होना। आस्तीन का सांप यानी विश्वासघाती मित्र। आकाश चूमना यानी बहुत ऊंचा होना। आग लगने पर कुआं खोदना यानी पहले से कोई उपाय न कर रखना। आग लगाकर तमाशा देखना यानी झगड़ा पैदा करके खुश होना। आटे के साथ घुन पीसना यानी दोषी के साथ निर्दोषी की भी हानि होना। आधा तीतर आधा बटेर यानी बेमेल काम। आसमान के तारे तोड़ना यानी असंभव कार्य करना। आसमान फट पड़ना यानी अचानक आफत आ पड़ना। आंचल देना यानी दूध पिलाना। आंचल में गांठ बांधना यानी अच्छी तरह याद कर लेना। आंचल फैलाना यानी अति विनम्रता पूर्वक प्रार्थना करना। आंधी उठना यानी हलचल मचना। आंसू गिराना यानी रोना। आंसुओं से मुंह धोना यानी बहुत रोना। आकाश कुसुम यानी अनहोनी बात। आकाश खुलना यानी बादल हटना। आकाश पाताल का अंतर होना यानी बहुत बड़ा अंतर। आग का पुतला यानी कि बहुत क्रोधी। आग के मोल यानी कि बहुत महंगा। आग लगाना यानी झगड़ा करना। आग में कूदना स्वयं को खतरे में डालना। आग पर लौटना यानी बेचैन होना या ईर्ष्या करना। आग बुझा लेना यानी कसर निकालना। आग भी न लगाना यानी तुच्छ समझना।